अस्सलाम वालेकुम, मैं homeopathic doctor Erum Butt, vice chairperson COH Pakistan. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है FROZEN SHOULDER। इसे एडहेसिव कैप्सुलाइटिस भी कहा जाता है। एक क्रॉनिक कंडीशन है जिसके नतीजे में बहुत शदीद दर्द पैदा होती है और हमारा जो शोल्डर जॉइंट है वो स्टिफ कर जाता है, उसमें बहुत ज़्यादा अकड़न पैदा हो जाती है, उसकी हरकत आहिस्ता आहिस्ता मादूम हो जाती है और हम अपना बाजू हिलाने के काबिल नहीं रहते हैं। हमारी जितनी भी मूवमेंट्स हैं वो हमारे जॉइंट्स की वजह से बनती हैं। लिहाजा ये जो हमारा शोल्डर जॉइंट है इसमें हमारी ह्यूमरस बोन, हमारा स्कैपुला और क्लेविकल बोन, ये तीन बोन्स मिलकर एक जॉइंट बनाती हैं और कुदरत ने इसकी हिफाजत के लिए इससे कनेक्टिव टिश्यूज़ से बने हुए एक कैप्सूल में बंद कर दिया है। ये जो जो कैप्सूल है इसके अंदर इतनी जगह होती है कि हमारा शोल्डर जॉइंट जो है वो आसानी से अपने काम करता रहता है। लेकिन अगर किसी वजह से यहाँ पर इन्फ्लेमेशन हो जाए, यहाँ पर टिश्यूज़ जो हैं वो स्टिफ कर जाएं, हार्ड हो जाएं और नैरो हो जाएं और जॉइंट को यानी ह्यूमरस बोन को हरकत करने के लिए जगह ना मिले, तो नतीजे के तौर पर जो हरकत है वो तकलीफ़ देह होना शुरू हो जाती है और stiffness बढ़ते बढ़ते इस हद तक बढ़ जाती है कि हम अपने जॉइंट को या अपने शोल्डर को मूव नहीं कर पाते हैं। ये जो मर्ज़ है ये आहिस्ता आहिस्ता डेवलप होता है, यानी ये कोई ऐसी एक्यूट कंडीशन नहीं है कि फौरी तौर पर हमारे सामने आएगी। ग्रेजुअली जो है ये बढ़ना शुरू होता है और वक्त गुजरने के साथ साथ इसमें शिद्दत पैदा हो जाती है और इससे जो रिकवरी है वो भी बहुत स्लोली होती है। मर्ज़ जिस तरह आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता है उसी तरह आहिस्ता आहिस्ता रिकवर करता है और बाज़ औक़ात एक से तीन साल तक का अरसा लग जाता है इसको रिकवर होने में। ये शोल्डर FROZEN SHOULDER का जो मर्ज़ है आम तौर पर एक ही वक्त में एक ही शोल्डर में आता है और इसके बार बार होने के चांसेस ज़रा कम ही होते हैं, लेकिन फिर भी हो सकता है कि एक वक्त में ये दोनों शोल्डर्स में आ जाए या पहले एक शोल्डर में ये मसला आए और उसके बाद दूसरा शोल्डर जो है वो भी उसमें इन्वॉल्व हो जाए। इस मर्ज़ के पैदा होने की दो चार ही वजूहात हैं। उनमें से एक तो ये है कि अगर बहुत लंबे अरसे तक अपने बाजू को मूव ना किया जाए तो उसके नतीजे में ये मर्ज़ पैदा होता है। जैसे कि अगर आपका फ्रैक्चर हो गया है बाजू का या आपने सर्जरी कराई है, उसके बाद आपको कुछ अरसे के लिए जो है प्लास्टर बांधना पड़ता है और आपका बाजू जो है एक ही जगह पर रुक कर रह जाता है, आप उसको हिला नहीं सकते हैं। तो नतीजे के तौर पर ये जो कैप्सूल है जो टिश्यूज़ का बना हुआ है, इसमें सख्ती आना शुरू हो जाती है, ये तंग होना शुरू हो जाता है। जब आप किसी चीज़ को देर तक हरकत नहीं देंगे तो ऑटोमेटिकली ज़ाया होना शुरू हो जाती है। या फिर यूँ होता है कि अगर आप अपने शोल्डर के बल गिरे हैं, आपको कोई चोट लग गई है, तो उस वजह से भी ये मर्ज़ जो है हमारे सामने आ सकता है। और मेन इसमें जो एक रोल है वो यही है कि अगर एक लंबे अरसे तक हम अपने बाजू को हरकत ना दें और एक ही ख़ास पोजीशन के ऊपर रखें, जिस तरह मैंने कहा कि फ्रैक्चर होने की सूरत में आपको अपने बाजू को एक ही जगह रखना पड़ता है, तो उस सूरत में ये जो मर्ज़ है ये हमारे सामने आता है। इसके अलावा एज भी इसमें एक रोल प्ले करती है कि आप जब बड़े होना शुरू हो जाते हैं या बुढ़ापे की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं तो फिर ज़्यादा चांसेस होता है कि आप FROZEN SHOULDER के मर्ज़ का शिकार हो जाएं। ख़वातीन जो हैं वो इस मर्ज़ में ज़्यादा मुब्तला होती हैं। और अगर आप नॉर्मली भी अपने किसी बाजू को कम हरकत देंगे तो फिर नतीजे के तौर पर आप इस मर्ज़ में मुब्तला हो सकते हैं। अगर आप डायबिटिक हैं, हाइपरथायराइडिज्म के मर्ज़ का शिकार हैं या हाइपोथायराइडिज्म के मर्ज़ का शिकार हैं, या आपको फॉलेज हुआ है या पार्किंसन डिजीज़ में आप मुब्तला हैं, तो उस सूरत में भी बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आप इस मर्ज़ का शिकार हो सकें। इस मर्ज़ में अद्वियात के साथ साथ जिन चीज़ों से मदद ली जाती है वो एक्सरसाइज है। अगर आप एक्सरसाइज करेंगे, अपने जॉइंट्स की एक्सरसाइज करेंगे, अपने मसल को स्ट्रेंथन करने के लिए एक्सरसाइजेज़ करेंगे, तो नतीजे के तौर पर आपका ये जो मसला है ये बेहतर होना शुरू हो जाएगा और आहिस्ता आहिस्ता आप रिकवर कर जाएंगे। इस मर्ज़ को जिस तरह मैंने आपको कहा कि ये ग्रेजुअली हमारे सामने आता है, लिहाजा इसकी तीन स्टेजेस हैं जिस सूरत में ये मर्ज़ जो है हमारे सामने आता है। पहली स्टेज ये है कि जब आप अपने कंधे को हरकत देते हैं, कोई भी मूवमेंट आप करते हैं तो आपको दर्द होती है और आहिस्ता आहिस्ता जो है आपकी ये जो मूवमेंट है ये लिमिट होकर रह जाती है, यानी आप फ्रीली अपने शोल्डर को मूव नहीं कर पाते हैं, आपकी मूवमेंट जो है एक दायरे में आ जाती है, लिमिटेड मूवमेंट आप करते हैं और उस मूवमेंट के साथ आपको बहुत ज़्यादा दर्द होती है। और ये स्टेज जो है ये दो से नौ माह तक रहती है।
इस स्टेज को फ्रीजिंग स्टेज कहते हैं, यानी मर्ज़ स्टार्ट हो गया, फ्रीजिंग स्टेज शुरू हो गई और आहिस्ता आहिस्ता आपका मर्ज़ जो है बढ़ना शुरू हुआ और उसके बाद फ्रीजिंग स्टेज से निकल कर ये फ्रोज़न स्टेज पे आता है। ये फ्रोज़न स्टेज जो है ये दूसरी स्टेज हो के दूसरी स्टेज है इस मर्ज़ की। इसमें यह है कि दर्द जो है वो कम हो जाती है और जो आपका शोल्डर जॉइंट है वो बहुत ज़्यादा स्टिफ हो जाता है, यहाँ तक कि आपके लिए उसे इस्तेमाल करना, मूव करना नामुमकिन हो जाता है। और ये स्टेज जो है ये चार से बारह महीने तक चलती है। तीसरी जो स्टेज आती है उसे थॉइंग स्टेज कहते हैं, इसे रिकवरी स्टेज भी कहते हैं। थॉ का मतलब होता है पिघलना। ए, कोई चीज़ जम गई, पहले वो फ्रीजिंग कंडीशन में आई, जमना शुरू हुई, फिर वो फ्रोज़न कंडीशन में आ गई, जम गई, अब थॉ का जो अमल है वो शुरू होगा। अब आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ जो है पिघलना शुरू होगी, इसको रिकवरी स्टेज भी कहते हैं। इसमें यह है कि आपका कंधा जो है वो इम्प्रूव करना शुरू हो जाता है और आपकी मूवमेंट जो है आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होना शुरू हो जाती है। और ये स्टेज जो है रिकवरी की जो स्टेज है ये पाँच महीने से लेकर चौबीस महीने यानी दो साल तक चल सकती है। कॉम्प्लिकेशन इसमें जो आती हैं वो यही आती हैं कि दर्द की वजह से आप हर वक्त बेचैनी की हालत में रहते हैं, आपकी नींद मुतासर होकर रह जाती है, आपकी जो हरकत है वो इंतहाई महदूद और बाज़ औक़ात जिस तरह मैंने आपको बताया फ्रोज़न स्टेज में तो बिल्कुल ही ख़त्म होकर रह जाती है और इसमें दर्द जो है वो बहुत शदीद पाई जाती है। क्यों? जहाँ पे भी इन्फ्लेमेशन होगी, जहाँ पर भी आप के स्टिफनेस पाई जाएगी, अकड़न पाई जाएगी, तो वहाँ लाजमी तौर पर दर्द आएगी। होम्योपैथिक मेडिसिन से पहले मैं आपको फिर से एक दफ़ा रिपीट कर दूं कि आप इस मर्ज़ से एक्सरसाइज के ज़रिए भी निजात हासिल कर सकते हैं। बहुत सारी हमारी ऐसी एक्सरसाइजेज़ हैं जिनको इख्तियार कर कर हम आहिस्ता आहिस्ता इस स्टिफनेस को ख़त्म कर देते हैं। और ज़ाहिर है उन एक्सरसाइजेज़ के लिए आपको नेट की मदद लेनी पड़ेगी या आपको किसी ऐसे शख्स से मिलना पड़ेगा जो फिज़ियोथेरेपिस्ट है या जो एक्सरसाइजें करवाता है, तो उस सूरत में फिर वो आपको गाइड करेगा कि आपने कौन सी एक्सरसाइजेज़ इख्तियार करनी है कि आपके कंधे की जो स्टिफनेस है वो ख़त्म होना शुरू हो और आपके कंधे की मूवमेंट जो है वो बहाल होना शुरू हो जाए। एनी how हम आते हैं अपनी टॉप ग्रेड मेडिसिन्स की तरफ जिनको इस्तेमाल कर कर हम इस तकलीफ़ दह हालत से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। टॉप पे हमारी जो मेडिसिन है, पहले मैं आपको उनके नाम बताऊंगी, उसके बाद मैं कुछ ऐसी मेडिसिन भी बता दूंगी जो इस मर्ज़ में इस्तेमाल की जाती हैं according to totality of symptom. लेकिन टॉप ग्रेड हमारी जो मेडिसिन है वो है रुस्टॉक्स।
रुस्टॉक्स के हवाले से मैं बहुत दफ़ा बता चुकी हूँ कि रुस्टॉक्स जो है ये हमारे जॉइंट्स के ऊपर इसका ख़ास असर है, हमारे कनेक्टिव टिश्यूज़ के ऊपर, हमारे लिगामेंट्स के ऊपर, हमारे टेंडन्स के ऊपर। और रुस्टॉक्स को इस्तेमाल करने के लिए एक ही करेक्टरिस्टिक सिम्टम काफ़ी है। एक तो आपने ये जान लिया ना कि रुस्टॉक्स जो है वो हड्डियों की बेहतरीन दवा है, जॉइंट्स की बेहतरीन दवा है, टेंडन और लिगामेंट्स के ऊपर जो भी अलामात आती हैं उनकी बेहतरीन दवा है। तो रुस्टॉक्स का इसके अलावा भी एक करेक्टरिस्टिक है जिसकी बुनियाद पर हम इसे तमाम दवाइयों से अलग कर लेते हैं। वो ये कि पेशेंट की जो पहली हरकत है वो इंतहाई तकलीफ़ देह होती है, लेकिन जैसे जैसे मूव करता है पेशेंट अपने आप को बेहतर महसूस करना शुरू कर देता है। यानी वर्स ड्यूरिंग रेस्ट, आराम की हालत में तकलीफ़, और जैसे ही मूवमेंट करना शुरू करता है पेशेंट अपने आप को बेहतर महसूस करना शुरू कर देता है। इसके अलावा इसकी जो इलामात हैं वो ए, सर्द मरतूब मौसम में जो है बढ़ जाती हैं, यानी सर्दी के मौसम में इसकी इलामात बहुत बढ़ जाती हैं। और इसके साथ ही एक और मेडिसिन है, इन्हीं इलामात पर इस्तेमाल करवाई जाती है। इस दवा का भी हमारे जोड़ों के ऊपर, हमारे बंधनों के ऊपर, टेंडन्स के ऊपर, हमारे लिगामेंट्स के ऊपर, हमारी हड्डियों के ऊपर बेहतरीन असर है और ये रुस्टॉक्स के पैरेलल इस्तेमाल होती है। लिहाजा जब आपने ऐसे मसाइल में रुस्टॉक्स को इस्तेमाल करना है तो आपने रूटा को नहीं भूलना है। मैंने अपने लेक्चर में भी बताया था रूटा के ऊपर जब मैंने किया था कि रूटा बिल्कुल रुस्टॉक्स की तरह इस्तेमाल होती है और इसका तो फोकस ही जो है वो लिगामेंट्स और टेंडन्स हैं, जॉइंट्स हैं, जहाँ जहाँ जॉइंट्स बनते हैं वहाँ वहाँ रूटा का इस्तेमाल किया जाता है। तो टॉप के ऊपर आपकी दो मेडिसिन हैं, एक रुस्टॉक्स है और दूसरी रूटा है। तीसरी जो हमारी टॉप ग्रेड मेडिसिन है वो ब्राइनिया है और ब्राइनिया को इस्तेमाल करने के लिए रुस्टॉक्स की तरह एक ही करेक्टरिस्टिक सिम्टम काफ़ी है। याद रखिए ब्राइनिया जोड़ों की बेहतरीन दवा है और ब्राइनिया में भी दर्द शदीद पाए जाते हैं, शूटिंग पेन्स पाई जाती है, शार्प पेन्स पाई जाती हैं, टीयरिंग पेन पाई जाती हैं, फाड़ देने वाले दर्द दर्द पाए जाते हैं। लेकिन ब्राइनिया को इस्तेमाल करने के लिए जो चीज़ हमें इंडिकेट करती है वो ये कि लीस्ट मूवमेंट, और ये लीस्ट मोमेंट मैं आपको पहले भी समझा चुकी हूँ कि मामूली सी हरकत जो है तकलीफ़ में ज़्यादती कर देती है और उसके बाद जब पेशेंट मुकम्मल आराम की हालत में आता है तो पेशेंट अपने आप को बेहतर महसूस करता है। लीस्ट मोमेंट तकलीफ़ पैदा कर रही है, मुकम्मल आराम की हालत में पेशेंट है तो पेशेंट अपने आप को पुरसकून महसूस कर रहा है। रिवर्स टू रुस्टॉक्स, रुस्टॉक्स में क्या है कि जब पहली हरकत करता है तो तकलीफ़ है, जब आराम की हालत में है तो तकलीफ़ में है, जैसे जैसे हरकत करना शुरू करता है पेशेंट बेहतर होना शुरू हो जाता है। तो याद रखिए ये तीन आपकी टॉप ग्रेड मेडिसिन हैं, रुस्टॉक्स, रूटा और ब्राइनिया। इसके अलावा जो बेहतरीन दवा काम करती है वो कास्टिकम है।
कास्टिकम भी जोड़ों के हवाले से, पैरालिटिक वीकनेस के हवाले से, जब आपके कंधे मूव नहीं कर रहे हैं, आपका बाजू मूव नहीं कर रहा है, स्टिफनेस बहुत ज़्यादा पाई जा रही है और दर्दें जो हैं बहुत ज़्यादा हैं और सुबह के वक्त इनमें ज़्यादती हो जाती है, तो कास्टिकम को इस्तेमाल किया जाता है। जहाँ जहाँ आप रुस्टॉक्स का इस्तेमाल करते हैं, जहाँ जहाँ आप ब्राइनिया का इस्तेमाल करते हैं, जोड़ों के हवाले से, पैरालिटिक वीकनेस के हवाले से, स्टिफनेस के हवाले से, हरकत महदूद हो के रह गई है, वहाँ वहाँ कास्टिकम को इस्तेमाल किया जाता है। फिर हमारी एक और बेहतरीन मेडिसिन है जिसको इस मर्ज़ में इस्तेमाल किया जाता है, वो है ferrum met. Left sided frozen shoulder में इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है और इस दवा में जो दर्दें हैं वो हरकत से ज़्यादा हो जाती हैं और गर्मी से इन दर्दों में आराम आता है। सेंगोनेरिया हमारी बेहतरीन दवाई है, राइट साइडेड मेडिसिन है, राइट साइडेड FROZEN SHOULDER के लिए इस्तेमाल होती है और इसमें रात के वक्त दर्दें जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं और मरीज़ के लिए अपने बाजू को उठाना जो है वो मुश्किल हो जाता है। फिर हमारी दवाई जो है लडमपाल है और लडमपाल का एक ही करेक्टरिस्टिक है कि दर्दें नीचे से ऊपर की तरफ जाती हैं और जब दर्दें नीचे से ऊपर की तरफ जाएं तो लडमपाल को इस्तेमाल कीजिए, ऊपर से नीचे की तरफ आएँ तो कैलमिया को इस्तेमाल कीजिए। और ये ऊपर और नीचे जाना मैं आपको लास्ट अपने किसी लेक्चर में समझा चुकी हूँ कि हम किस तरह पता करते हैं कि दर्द जो है नीचे से ऊपर जा रही है या ऊपर से नीचे आ रही है। फिर कलकेरिया फॉस हमारी बेहतरीन दवाई है जो इस मसले में इस्तेमाल की जाती है। क्यों? कलकेरिया का भी ख़ास असर हमारी हड्डियों के ऊपर है और इसमें पेन और स्टिफनेस के साथ जो एक चीज़ पाई जाती है कि जब भी मौसम तब्दील होता है मरीज़ की इलामात जो हैं वो वर्स हो जाती हैं। रूडोडेंड्रोन को इस्तेमाल किया जाता है, इसका भी अपना एक करेक्टरिस्टिक है कि थंडरस्टॉर्म में इसकी इलामात जो है वो बहुत बिगड़ जाती हैं। फिर आप उन अद्विया की तरफ आइए जिन्हें पेन किलर के तौर पर होम्योपैथी में माना जाता है, जैसे मैगफॉस है, जैसे आर्निका है, आप इन अद्विया का इस्तेमाल कर सकते हैं। सिफलाइनम को आप इस्तेमाल कर सकते हैं, थूजा इस्तेमाल की जाती है, लाइकोपोडियम, सल्फ़र, फाइटोलैका, चेलिडोनियम, बहुत सारी अद्वियात हैं जो इस मर्ज़ में इस्तेमाल की जाती हैं। लेकिन टॉप ग्रेड जो हमारी मेडिसिन इस मर्ज़ में इस्तेमाल की जाती है, रुस्टॉक्स, रूटा, ब्राइनिया और इसके अलावा जो मैंने आपको कास्टिकम कहा है। बाकी तो हमेशा की तरह मैं आपको कहती हूँ कि जहाँ कहीं पे भी आपको करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स मिलते हैं आप दवा का उसके मुताबिक इस्तेमाल करवाइए। अब देखिए ये क्या चीज़ है, ये जो FROZEN SHOULDER है, इसमें इन्फ्लेमेशन हो जाती है हमारे शोल्डर कैप्सूल की।
और जहाँ इन्फ्लेमेशन आता है वहाँ क्या आता है, वहाँ फेरम फॉस आती है, वहाँ बेलाडोना आती है। तो आप फेरम फॉस को इस्तेमाल करवा लीजिए, आप बेलाडोना को इस्तेमाल करवा लीजिए। अगर इनके सिम्टम्स बहुत नुमाया आपको मिल रहे हैं तो आप इन दो अद्विया को इस्तेमाल करवा लीजिए। लेकिन बात वही आ जाती है कि जब आपके पास ये मर्ज़ आता है तो आपने उन एक्सरसाइजेज़ को भी साथ में ज़रूर इख्तियार करना है जो आपके जॉइंट्स के ऊपर असर करती हैं। यहाँ मैं आपको सिंपली एक शोल्डर्स के हवाले से एक टिप दे दूँ, एक्सरसाइज के हवाले से। जो लोग अपने शोल्डर को मूव नहीं कर पाते उनको चाहिए कि वो अपने बिस्तर के ऊपर लेट जाए, बिल्कुल सीधा अपने बिस्तर के ऊपर लेट जाएं और अपने बाजू जो है वो सीधे ऊपर ना लेके जाएं, कोनियाँ मोड़ कर अपने बाजू अपने कंधों तक ले जाएं। उसके बाद जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अपने बाजू को इंचेस के हवाले से ऊपर लेकर आए। जब वो थोड़ा थोड़ा अपने बाजू को ऊपर लेके आएंगे तो ज़ाहिर है तकलीफ़ इतनी ज़्यादा है तो उनसे वो इंचेस में भी मूवमेंट नहीं हो सकेगी। जिस हद तक वो ऊपर ला सकते हैं, आधा इंच उसको मूव कर सकते हैं, एक इंच मूव कर सकते हैं, अपने बाजू की मूवमेंट को बढ़ाएं। फिर आहिस्ता आहिस्ता इस मूवमेंट को बढ़ाते बढ़ाते पाँच दस मिनट वो सिर्फ इस तरह एक्सरसाइज करें अपने बाजू को मूव करने के लिए। क्यों? ये मर्ज़ आता है बाजुओं की मूवमेंट ना होने की वजह से। तो जब आप आहिस्ता आहिस्ता अपने बाजुओं को मूव करना शुरू करेंगे, एकदम से नहीं आपने करना, ज़ाहिर है आप इन्फ्लेमेशन की हालत में, stiffness की हालत में, आपसे बाजू हिल ही नहीं रहा, आप चाह के भी अपना बाजू नहीं हिला पाएंगे। तो बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता अपने बाजू को मूव कीजिए। डेली बेसिस के ऊपर दिन में तीन चार दफ़ा ये एक्सरसाइज कीजिए। और जिस तरह मैंने पहले भी कई अपने लेक्चर्स में कहा कि नेट का इस्तेमाल कीजिए, देखिए वहाँ पर आपके मर्ज़ के हवाले से कौन सी एक्सरसाइज है, उस एक्सरसाइज को अपनाइए, अपनी अद्वियात का इस्तेमाल कीजिए। आप इन तमाम मेडिसिन्स को हाई पोटेंसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप इनको थर्टी पोटेंसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जब तकलीफ़ इतनी शिद्दत इख्तियार कर रही हो तो पहले एक्यूट कंडीशन पर काबू पाने के लिए, दर्द की शिद्दत पर काबू पाने के लिए हाई पोटेंसी का इस्तेमाल कर लीजिए। उस उसके बाद जो है जब आप दर्द की शिद्दत को कंट्रोल कर लें तो फिर पोटेंसी को भी आप थर्टी टू हंड्रेड तक लेकर आ जाइए। इंशाअल्लाह आप नाकाम नहीं होंगे। शुक्रिया।